अस्सलाम वालेकुम, welcome to Microsoft Excel tutorial. इससे पिछली वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह हम DATA को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि किस तरह हम DATA को डिलीट कर सकते हैं और किस तरह हम मूव कर सकते हैं। तो ये मेरे पास एक शीट ओपन है, मैं माउस से इसको सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से राइट क्लिक करके इसको डिलीट करता हूँ। तो ये पूछ रहे हैं shift cell left, shift cell up, entire row या इंटायर कॉलम। तो मैं इसको अगर इंटायर रो करके ओके करूँ तो ये DATA डिलीट हो जाएगा। इसका दूसरा तरीका ये है कि मैं इसको सिलेक्ट करूँ और कीबोर्ड से डिलीट का बटन प्रेस करूँ तो ये डिलीट हो जाएगा। उन्होंने कुछ भी नहीं पूछा कि कौन सी आपने रो डिलीट करनी है या कॉलम, सिंपल उन्होंने सारा DATA डिलीट कर दिया जो आपने सेलेक्ट किया था। तो इसको अगर आप वापस लाना चाहते हैं तो ये एक शॉर्ट की यूज़ होती है, कंट्रोल जेड। तो ये मेरा DATA वापस आ गया। अब आप देखें ये ऊपर जो लिखा हुआ है ए बी सी डी, अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये आपका पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया। जैसे मैं डी पे करता हूँ तो ये पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया। ई, इससे पूरा कॉलम सेलेक्ट हो रहा है। और अगर हम यहाँ पे जो नंबर लिखे हुए हैं फाइव सिक्स सेवन, यहाँ पे क्लिक करें तो ये पूरी रो सेलेक्ट हो रही है। अगर हम कोई भी रो इसमें से रिमूव करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। अगर हम यहाँ से मैथ का पोर्शन रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और फिर राइट क्लिक करके यहाँ से डिलीट करके इसको डिलीट कर सकते हैं। तो ये देखें आप, मैथ का पोर्शन डिलीट हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह हम DATA को मूव कर सकते हैं। तो हम यहाँ से DATA को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से कट करते हैं। अब हम इसको जहाँ भी पेस्ट करना चाहते हैं हम कर सकते हैं। मैं इसको यहाँ पे राइट क्लिक करके पेस्ट कर देता हूँ। तो आप इस तरह DATA को मूव कर सकते हैं। इससे अगली वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह हम DATA को कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।